Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको इस वीडियो में ऐसी कुछ मूवी के बारे में बताने वाली हूँ जिसे दुनिया में सबसे ज़्यादा देखा गया है। तो फ्रेंड्स, कभी ना कभी आपके मन में ये सवाल ज़रूर चला होगा कि ऐसी कौन सी मूवी है जिसे इस दुनिया में सबसे ज़्यादा देखा गया है। तो चलिए फ्रेंड्स, ऐसे ही कुछ मैं मूवी से आपको रूबरू करवाती हूँ। तो सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली मूवी अवतार और titanic मूवी है। अवतार मूवी को 2009 में रिलीज़ किया गया था और titanic मूवी उन्नीस सौ सत्तानवे में आई थी। ये दोनों जमकर बॉक्स ऑफिस कलेक्शन भी की थी और बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड भी बना दिया था। अवतार मूवी को पूरी दुनिया में पसंद किया गया था और आज हर किसी के ज़ुबान पे अवतार मूवी का नाम है। और मैं आपको बता दूं कि मेकर्स अवतार मूवी के सेकंड पार्ट को भी इस साल तक ले आएंगे और एक बार फिर Avatar two movie box office पर धमाल मचाएगी। तो बात हो रही थी सबसे ज़्यादा कौन सी मूवी देखी गई है। तो फ्रेंड्स, सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी को सबसे ज़्यादा देखा गया हो, शायद ऐसा ना हो। और मूवी का टिकट पिछले समय के टिकट के बजट से दस गुना टिकट का बजट था। ऐसे में अवतार मूवी एक थ्री डी मूवी थी तो उसके टिकट का चार्ज ज़्यादा लिया जाएगा ही। तो अंदाज़ा आप यह लगा सकते हैं कि पिछले दस बारह साल पहले इतनी महंगी टिकट होने से शायद ज़्यादा लोग इस मूवी को ना देखे हों। तो फाइनली आपको मैं उस मूवी का नाम बताऊंगी जो सबसे ज़्यादा देखी गई है। मूवी का नाम है गॉन विद द विंड। इस मूवी को उन्नीस सौ उनतालीस में रिलीज़ किया गया था। हिस्ट्री की सबसे बेहतरीन मूवी में से इस मूवी को एक माना गया था। और मैं आपको इस मूवी का बजट बता दूंगी तो आप हैरान हो जाएंगे। आज के हिसाब से लगभग अस्सी साल पहले Gone with the Wind movie ने बाईस हज़ार दो सौ करोड़ रुपए की कमाई की थी। इस मूवी का बजट उस समय अड़तीस लाख डॉलर था और मूवी जब आई थी तो तमाम रिकॉर्ड्स भी तोड़ दी थी। उसके बाद अवतार और titanic मूवी आई और इन सब मूवी को भी बहुत ज़्यादा पसंद किया गया। तो फ्रेंड्स, कमेंट करके बताइए कि इस मूवी के बारे में क्या आपको पहले से पता था और क्या आप भी इस मूवी को देखने वाले हैं। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए और लाइक शेयर करना ना भूलें। Thank you.